Hello students, welcome to Brilliant Launcher. आज हम इस वीडियो में क्लास 11 के chapter number 2 structure of atoms के बारे में पढ़ेंगे। हमने प्रीवियस, तो मैं पहले बता देती हूँ, हमने प्रीवियस वीडियो में काफ़ी टॉपिक्स कवर कर चुके हैं। तो आज हम इस वीडियो में, हमने प्रीवियस वीडियो में क्या क्या पढ़ लिए थे, हमने प्लैंक क्वांटम थ्योरी देखा था और क्या देखा था, और हमने PHOTOELECTRIC EFFECT भी देखा था। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे DUAL BEHAVIOUR OF MATTER. देखो हम लोग क्या देखा था प्रीवियस वीडियो में, प्लैंक क्वांटम थ्योरी देखा था, मैंने बताया था, एक बार रिकॉल कर लेते हैं अपना, ठीक है। क्या बताया था, जो हमारे प्लैंक हैं, ठीक है, हमारे जो साइंटिस्ट हैं उनके अकॉर्डिंग क्या था, जो प्लैंक जो भी EMR आते रहती है, ठीक है, ट्रैवल जो पास करते हैं, ठीक है, रेडिएशन, वो क्या होता है, वो क्वांटाइज होता है। अब क्वांटाइज क्या होता है ये बताई थी कि उनमें जो लाइटें आते रहती है उनको फोटोन कहा था। फोटोन क्या होता है, फोटोन पैकेट में होता है, ये बताई थी। और मैं क्या बताई, और ये भी बताई थी कि हम इसके आगे हम लोग, मैं बताई थी कि जो प्लैंक क्वांटम थ्योरी है वो क्या है, वो क्या करती है, वो जो प्लैंक क्वांटम थ्योरी है वो क्या करती है, मैं बताई थी कि इनमें जो वेव्स होती हैं वो क्या, किसमें, वो उनके पास क्या होता है, वो वेव की तरफ भी बिहेव करती हैं और पार्टिकल की तरफ भी बिहेव करती हैं। इसके बारे में मैं ये बताई थी कि आगे हम लोग उसका पढ़ेंगे, डी ब्रॉगली है करके बताई थी, ठीक है। और तो इसके आगे हम देखेंगे कि DUAL BEHAVIOUR OF momentum, ठीक है, मतलब जो मैं बताई थी जो लाइटें आते रहती हैं फोटोन, वो क्या है, हमारे साइंटिस्ट ने कहा है कि वो पार्टिकल की तरफ भी बिहेव करती है और वेव की तरफ भी बिहेव करती है। तो आज हम पढ़ेंगे DUAL BEHAVIOUR OF MATTER, ठीक है। तो मैटर में क्या बताइए, मैटर क्या है, मैटर में किसके पार्टिकल की तरफ भी बिहेव करता है और किसके तरफ, और पार्टिकल की तरफ भी बिहेव करता है और ये वेव की तरफ भी बिहेव करता है। इसके बारे में हम पढ़ेंगे अपन, ठीक है। तो देखो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को ये बताई थी कि जो क्या बोलते हैं पार्टिकल है, वो मैं बताई थी। सपोज एक बॉल ले लेते हैं, ठीक है, क्या ले लेते हैं हम, एक बॉल ले लेते हैं। अब देखो DUAL BEHAVIOUR OF MATTER में मैं बता रही हूँ ना, हम क्या करते हैं, एक बॉल ले लेते हैं। बॉल को क्या करते हैं हम बॉल को इतनी स्पीड से हम लोग क्या करते हैं, इतनी स्पीड से क्या करते हैं हम लोग, सपोज आप लोग क्या बोलते क्रिकेट खेलते रहते हो, ठीक है, आप लोगों ने देखा होगा कि जो यहाँ क्रिकेट में कि क्या होता है, जब बॉल को हम लोग क्या करते हैं, पास करते हैं, ठीक है, बॉलर जब बॉल को पास करता है तो क्या होता है, हमने देखते हैं कि उनके पीछे, ठीक है, उनके पीछे कुछ वेव्स आ रही हैं, ठीक है, वेव्स आ रही हैं। तो ये तो हमारे जो साइंटिस्ट हैं वो बोलते हैं कि इनमें मैं बताई थी कि एक PHOTOELECTRIC EFFECT में भी पढ़े थे कि हम लोग कुछ क्या बोलते हैं, एक मेटलॉइड में क्या करते हैं, यहाँ कुछ ये हमारी लाइटें पास होती है तो मैं बोली वो इलेक्ट्रॉन निकालती है, ये एमिट करती है। ये हमने किस में देखा था, ये हमने देखा था क्या बोलते हैं उसमें PHOTOELECTRIC EFFECT देखा था, ठीक है। तो आज हम देखते हैं इसमें कि DUAL BEHAVIOUR. तो ये जो फोटॉन होती है, ठीक है, अभी DUAL BEHAVIOUR क्या होता है ये पता है। ये जो फोटॉन आती है, ये फोटॉन का ये फोटॉन का बिहेवियर क्या होता है, ये वेव की तरह भी नेचर, इनका नेचर वेव की तरह भी होता है और पार्टिकल की तरह भी होता है, ठीक है। अब देखो यूनिवर्स में हमारे हम देखेंगे कि क्या होता है, एक एनर्जी होता है और एक मास होता है। ये देखो ये क्या होता है, एनर्जी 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 होता है किसी भी थिंग्स में, और ये क्या होता है, मास होता है। तो हमने देखा कि जो एनर्जी होता है वो क्या होता है, उसमें एनर्जी में क्या होता है, एनर्जी में एनर्जी होती है, उसमें वेव नेचर, ठीक है, क्या होता है, वेव नेचर होता है, ठीक है, वेव नेचर। ये मास, ये दोनों के बीच एक रिलेशन होता है ना, ये दोनों के बीच एक रिलेशन होता है। एनर्जी को ई से शो करते हैं, तो ई इक्वल क्या होता है, mc² बोल सकते हैं, बोल सकते हैं ई क्या हो बोल सकते हैं हम लोग, E equal mc² बोल सकते हैं इसको अपन, ठीक है। अब देखो ये मास, अब ये मास क्या होता है, देखो ये जो मास होती है, ठीक है, ये मास में मैं बताई हूँ, अगर दोनों को कन्वर्ट करते हैं, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा अपन, E equal mc² हो जाएगा, इतना तो है। तो ये जो मास होती है इनमें भी क्या होता है, इनमें भी पार्टिकल का बिहेव होता है, ठीक है, ये भी पार्टिकल की तरह क्या करती है, बिहेव करती है। तो देखो यहीं पे हम लोग अपन क्या करते हैं, देखते हैं। तो ये जो एनर्जी है, ये एनर्जी में तो वेव की तरह वेव नेचर है, तो वेव नेचर है तो इसमें पार्टिकल नेचर भी होता है। क्या होता है, पार्टिकल नेचर भी होता है एनर्जी में, ठीक है। अब इसमें पार्टिकल नेचर है तो अब इसी मास में भी क्या होगा, वेव नेचर है। तो देखो हम लोग इसको क्या करते हैं, कोई भी वेव जब क्या होता है, पार्टिकल जहाँ पे क्या करता है, ये ट्रैवल करता है, ये देखो यहाँ पे ट्रैवल करता है, तो ये क्या होता है, ट्रैवल करता है, तो इसको हम लोग बोलते हैं मोमेंटम। मोमेंटम को हम लोग किससे शो करते हैं, यहाँ पे लिख देती हूँ मैं मोमेंटम। मोमेंटम को हम ऐसा याद रखना, किससे नोट करते हैं हम लोग, पी से, ठीक है। मोमेंटम को किससे नोट करते हैं, पी से। तो हमारे जो डी ब्रॉगली थे उन्होंने कहा कि उनके अकॉर्डिंग जो मोशन, ठीक है, जो पासेस होती हैं मटेरियल, ठीक है, वो उनका नेचर वेव नेचर की तरफ भी होता है और पार्टिकल नेचर की तरफ भी होता है। ये भी मैं यहाँ पे बता दी। तो किससे डिनोट करते हैं, पी से डिनोट करते हैं, ये भी बता दी मैं आपको।
अब देखते हैं कि ये क्या, इसके आगे देखते हैं, ठीक है। तो इस केस में हम फोटॉन क्या होता है, इनका करेक्टर वेव की तरह होता है, ठीक है। क्या होता है, वेव की तरह होता है। ये देखो क्या होता है, ये वेव की तरह होता है, ठीक है। अब देखो इसको कैसे है हम लोग, तो इसको हम लोग दोनों एनर्जी और उसके बीच हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको हम लोग एनर्जी में बताई अभी कि एनर्जी हम लोग और एनर्जी इक्वल क्या होता है मास, हम लोग इसको एक दूसरे के रिलेशन बता सकते हैं, बोल बताई थी मैं, ठीक है। तो ये देखो हमारे जो इस केस में जो फोटॉन है, ठीक है, फोटॉन क्या कर रहा है, वेव करेक्टर, ठीक है। वेव करेक्टर क्या है, एज्यूम कर रहा है। देखना अब इसको मैं कैसे लिख सकते हैं हम लोग, इसको हम लोग लिख सकते हैं, ठीक है। ये एनर्जी देगा तो इसको हम लोग E equal H mu लिख सकते हैं, ठीक है। इसको हम लोग इक्वेशन नंबर क्या दे देते हैं, फर्स्ट दे देते हैं, ठीक है। अब देखते हैं जो क्या होता है इसके आगे, ये देखो अब जो फोटॉन क्या कर रहा है, फोटॉन एनर्जी दे रहा है, ठीक है। बताई मैं एनर्जी और मास के बीच, ये देखो एक बार और यहाँ पे एक्सप्लेन कर देती हूँ। ये क्या है हमारा प्लैंक, हमारे जो प्लैंक कांस्टेंट थे उन्होंने कहा था, क्या कहा था कि जो फोटॉन आती है क्वांटाइज्ड होती है, मतलब उनके एक फोटॉन क्या होता है, ये हमारा कांस्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे यहाँ कर सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे कर सकते हैं इसको। तो ये देखो इसको हम लोग क्या करते हैं, आगे हम लोग इसको बोल सकते हैं, ठीक है। ये देखो ये यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं, ये E इक्वल एच और वी, ये हमारा फर्स्ट इक्वेशन हो गया। अब सेकंड इक्वेशन में हम लोग देखते हैं कि क्या होता है। ये देखो ये जो फोटॉन होता है इनकी पार्टिकल की कैरेक्टर क्या होती है, एनर्जी क्या करती है, E equal mc square, ठीक है। दोनों के बीच में अभी बताई थी मास और एनर्जी के बीच दोनों में क्या होता है रिलेशन में बताई थी। तो ये हमारा हो गया सेकेंड इक्वेशन, बोल सकते हैं, हाँ बोल सकते हैं सेकेंड इक्वेशन। अब देखो अब ये क्या होता है, इक्वेशन फर्स्ट सेकंड दोनों को हम लोग क्या करते हैं, ऐड करते हैं, दोनों फर्स्ट इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड से, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं इक्वेशन इटिंग बोथ, ये हमारा the equation first and second से, ठीक है, ले सकते हैं फर्स्ट एंड सेकंड। तो ये देखो we get, तो देखो ये हमारा दोनों इक्वेशन और फर्स्ट एंड सेकंड, ये हमारा फर्स्ट एंड सेकंड इक्वेशन हो गया। अब देखो हम लोग क्या करते हैं, दोनों को कंपेयर करके देखते हैं। तो ई इक्वल ये हमारा हो गया एच म्यू, यहाँ पे एच क्या है मैं बता रही थी, प्लैंक कांस्टेंट होता है, प्लैंक कांस्टेंट ये क्या होता है, ये मैं बताई थी ई डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं किसके, प्लैंक में बताई थी। ये हमारी फोटॉन की एनर्जी है ना, ये हमारी फोटॉन की एनर्जी है। अब एनर्जी दोनों में क्या, यहाँ ये हमारी फोटॉन की एनर्जी है, एक फोटॉन की एनर्जी है, इसको हम लोग ऐसे भी लिखते हैं, ई इक्वल क्या होता है, ये म्यू के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। तो इसको हम लोग ई इक्वल क्या कर सकते हैं, यहाँ पे हम ई इक्वल एच में लिख सकते हैं। एच क्या होता है, प्लैंक कांस्टेंट होता है, मैं बता चुकी हूँ, जिसकी वैल्यू बताई थी 6.626 इंटू 10 की पावर -34, ये बताई थी मैं आप लोगों को। बट यहाँ पे हम लोग यहाँ पे दोनों केस को लेते हैं। ये एक फोटॉन की एनर्जी है हमारी, मैं बताई थी कि जो ई होता है प्रीवियस वीडियो में, वो एक ना, जो हमारी वेव तो क्या कर रही है, ट्रैवल कर रही है, तो वो वेव की तरह भी ट्रैवल करेगी और क्या है, और पार्टिकल की तरह भी। तो हम एक फोटॉन, एक पैकेट जो फोटॉन होती है वो पैकेट में होती है, तो ये हमारी एक फोटॉन की एनर्जी हो गई, ठीक है। अब मैं यहाँ पे बताई कि अब उसमें जो कैरेक्टर है वो पार्टिकल की तरह है, तो पार्टिकल में क्या होता है, मास होता है, स्पीड ऑफ लाइट, तो मास में हम ये वाला हमारा निकल गया, पार्टिकल में मास होता है ना, तो ये हमारी एनर्जी इक्वल mc square, ये first equation and second equation हो गया। अब देखो, अब यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, हम दोनों को कंपेयर करके देखते हैं, तो हमारा ये आ जाएगा E equal mu equal mc square, ठीक है, इतना हम लोग बोल सकते हैं। अब देखो यहाँ पे क्या है, हमें पता है कि ये देखो ना, ये जो हमारे mc square, इसको हम लोग क्या करते हैं, ये हमारा, मैं पिछले प्रीवियस वीडियो में बताई हूँ कि क्या होता है वेलोसिटी, हमारा जो वेवलेंथ है, वेवलेंथ इक्वल क्या होता है, मैं बताई थी, इसको हम लोग 1 लैम्डा से भी लिख सकते हैं, स्पीड ऑफ लाइट भी होता है करके बताई थी। तो ये हमारा हो गया स्पीड ऑफ लाइट, ये यहाँ पे लिख देते हैं c equal ये, तो हम लोग इसका मान यहाँ पे पुट कर सकते हैं, तो h का h और यहाँ पे ये वेवलेंथ का क्या होता है, ये हम आता है c upon lambda, lambda हो गया। फिर इसको हम लोग क्या करते हैं, इक्वल mc square लिख सकते हैं, mc square. यहाँ पे ये देखो ना, ये mc square हो गया, यहाँ पे c, अब देखना ना, ये जो c है ये c दोनों क्या हो जाएगा, क्रॉस हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे बचा क्या, यहाँ पे हमारा बच गया h lambda equal क्या हो जाएगा, mc, एक c बचा है, ये स्क्वायर और ये कट गया ना, अब एक mc बचा है, तो ये हाँ, ये यहाँ पे लिख दो, ये हमारा लैम्डा इक्वल हो जाएगा h और ये हमारा हो जाएगा mc। ये हमारा किसका निकल गया, ये हमारा ये निकल गया, ठीक है, ये आया समझ में, ठीक है। अब देखो ये क्या है, h यहाँ पे मैं बता देती हूँ, h equal है प्लैंक कांस्टेंट, ये हमारा है प्लैंक कांस्टेंट लिख सकते हैं। और m equal क्या होता है, मास ऑफ फोटॉन, ये मास का क्या है, ऑफ फोटॉन, फोटॉन लिख सकते हैं। और ये सी का क्या है, speed of light, speed of light, ये क्या है हमारा, ये स्पीड ऑफ लाइट निकल गया। अब देखो, अब यहीं पे हम लोग देखते हैं कि इसमें ये हमारा समझ में आ गया, ठीक है। अब देखो इसमें हम लोग डी ब्रॉगली, हमारे जो साइंटिस्ट थे डी ब्रॉगली इक्वेशन को इसको इसमें हम लोग क्या करते हैं, कनेक्ट करते हैं, ठीक है। हमारे जो डी ब्रॉगली थे उनके अकॉर्डिंग मैं बताई थी कि क्या करते हैं वो, कि वो पार्टिकल और क्या करते हैं वो, ये यहाँ पे डी ब्रॉगली है ना, लैम्डा यहाँ पे, ये देखो यहाँ पे लैम्डा क्या है, डी ब्रॉगली, ठीक है। अब देखो इसको हम लोग, ये हमारा क्या निकल गया, ये हमारा निकल गया स्पीड ऑफ लाइट है, ये स्पीड ऑफ लाइट का मैं बताई थी। ये देखो अब यहाँ क्या करते हैं हम इसको, हमें यहाँ पे इक्वेशन अप्लाई करते हैं, कौन सा वाला इक्वेशन, डी ब्रॉगली का इक्वेशन, ठीक है। तो ये आगे देखते हैं, ये देखो हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे, but the above equation को हम यहाँ पे क्या करते हैं, पुट करते हैं, एप्लीकेबल, ठीक है, अप्लाई करते हैं इसमें, ठीक है, किसमें, हमारे DUAL BEHAVIOUR OF MATTER, ठीक है। इसमें हम लोग क्या करते हैं, इसमें हम लोग उसमें अप्लाई करते हैं। तो ये देखो ये हमारा हो जाएगा एन, ये हमारा इसमें क्या करते हैं हम इसमें लिखते हैं, ठीक है। ये हमारा हो गया, ये हमारा हो गया, therefore BC become क्या होता है, V, ठीक है। तो हम लोग इसको लिख, मतलब C को हम लोग क्या लिख सकते हैं, V लिख सकते हैं, ठीक है। बट the, यहाँ पे लिख देती हूँ, but the above equation is applicable to क्या है यहाँ, applicable to any material particle, therefore C become V। C को हम लोग क्या लिख सकते हैं, V। अब देखो यहाँ पे ये हमारा हो गया लैम्डा इक्वल h, इसको V लिख सकते हैं, ये हमारा हो गया V। तो ये हमारा हो गया डी ब्रॉगली इक्वेशन, इसको बोलते हैं डी ब्रॉगली इक्वेशन, ठीक है। ये हमारा डी ब्रॉगली इक्वेशन है, ठीक है। सो डी ब्रॉगली वेवलेंथ भी बोल सकते हैं, लैम्डा, ठीक है। लैम्डा को हम लोग क्या बोल सकते हैं, लैम्डा को हम लोग बोल सकते हैं डी ब्रॉगली वेवलेंथ। यहाँ पे वेव, ये लेंथ, ये क्या है हमारा वेवलेंथ है, ठीक है, लिख सकते हैं हम लोग।
ऑब्वियसली लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखो अब क्या करते हैं, अब इसके आगे मैं दोनों को ऐड कर रही हूँ ना, ये लैम्डा हो गया इक्वल ये हमारा h और mv। मैं बताई थी जिसमें मास और मोमेंट हो उसको हम लोग क्या से शो करते हैं, p से शो करते हैं। ये हमारा हो गया p, p से शो करते हैं बताई थी, तो हम लोग यहाँ पे p लिख सकते हैं, p momentum, momentum है ना, p क्या है, मोमेंटम है। ये प्लैंक कांस्टेंट है, लिख देती हूँ मैं प्लैंक कांस्टेंट, और ये हमारा है मोमेंटम, ठीक है। अब ये क्या है, h। तो अब देखो ये P equal हम लोग लिख सकते हैं h, और हम लोग कन्वर्ट कर देते हैं ये, ठीक है। तो ये हमारा आ जाएगा लैम्डा, लैम्डा आ जाएगा, तो P equal क्या हो जाएगा, लैम्डा, ये हमारा हो जाएगा। ये किसके प्रोपोर्शनल होते हैं, मोमेंटम, इसको हम लोग लिख सकते हैं प्लैंक कांस्टेंट हटेगा। मैं बताई डायरेक्टली जहाँ प्रोपोर्शनल होता है वहाँ पर हम लोग क्या करते थे, E equal mu करते थे, E equal mu करते थे, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, ये देखो ये E को हम लोग क्या करते हैं, यहाँ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हटाने के लिए यहाँ पर एच में हम लोग कांस्टेंट लगा देते थे, तो वैसे ही यहाँ पे हम लोग क्या कर देते हैं, पी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या 1 अपॉन ये वेवलेंथ, ये हमारा क्या निकल गया, डी ब्रॉगली इक्वेशन का निकल गया, ठीक है। एक बार और हम लोग स्टार्टिंग से करते हैं। मैं बताई कि हमारे जो DUAL BEHAVIOUR, हमारे जो पार्टिकल आती हैं, ठीक है, मटेरियल, वो क्या करती है, वो उनका जो मोशन होता है वो वेव नेचर भी शो करता है और पार्टिकल की तरह भी नेचर रहता है उसका, ठीक है। अब देखो मैं बताई कि हमारे जो फोटॉन आता है उसमें मैं बताई थी एक फोटॉन का क्या होता है, ई स्क्वायर, ई डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है यहाँ पे म्यू के, ये हमारा, तो हम लोग प्लैंक कांस्टेंट को हम लोग हटाते हैं तो ये हमारा निकल जाता है फर्स्ट इक्वेशन। ये है प्लैंक क्वांटम, क्या है ये फोटॉन आ रहा है उसका है। अब जिसमें एनर्जी, अब उसमें जो कैरेक्टर शो कर रहा है कि उसके पास मास भी होता है, किसके, ये एनर्जी के मास होता है, तो ये हमारा ये वाला इक्वेशन रहता है E equal M C square, दोनों को कनेक्ट करके बताई हूँ एनर्जी और मास को, तो ये हमारा निकल गया। स्पीड ऑफ लाइट होता है ये कौन, सी, ठीक है, सी क्या होता है, स्पीड ऑफ लाइट होता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अब हम लोग क्या करते हैं, दोनों को हम लोग यहाँ पे कंपेयर किए, तो मैं बताई कि वेवलेंथ इक्वल क्या है, हम लोग ये speed of light upon wavelength होता है। फिर हम लोग दोनों को क्या किए, कटा दिए, ठीक है, एक एक करके कट गया, फिर हमारा बचा एच म्यू और इक्वल एम सी, ठीक है। अब हम लोग क्या किए, वेव एच को यहाँ लेंथ लैम्डा को ले लिया, लैम्डा अपॉन क्या है एच और एम सी हो गया। यहाँ पे प्लैंक कांस्टेंट है, ये क्या है, ये क्या है, डी ब्रॉगली वेवलेंथ है, ठीक है। ये वेवलेंथ हम लोग फिर इसमें हम लोग क्या करते हैं, वेवलेंथ को अप्लाई करते हैं, ठीक है। वेवलेंथ को अप्लाई करते हैं तो ये हमें सी बिकम we भी हम लोग सी से वी कर सकते हैं। तो यहाँ पे वी का क्या क्या किया हम वी डाल दिए। फिर ये क्या होता है, ये जो mv होता है ये मोमेंटम को शो करता है, बताई थी, और ये हमारा प्लैंक कांस्टेंट होता है, और ये हमारा क्या है, डी ब्रॉगली वेवलेंथ है। तो हम लोग क्या किया, v lambda equal h upon mu, क्या पी डाल दिए। फिर ये पी इक्वल क्या है, एच अपॉन लैम्डा, ठीक है। फिर ये क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है 1 अपॉन लैम्डा के, ठीक है। I hope इतना आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं relation between de Broglie wavelength and kinetic energy के बारे में, ठीक है। तो देखो मैं आपने सबसे पहले मैं आप लोग को बताई हूँ कि क्या होता है, काइनेटिक एनर्जी को किससे डिनोट करते हैं। ये देखो काइनेटिक एनर्जी को डिनोट करते हैं अपन के और ई से, ठीक है। किससे डिनोट करते हैं अपन, के और ई से। तो ये देखो ये हमारा हो गया ये के और ई, ठीक है, के और ई। फिर इक्वल क्या होता है 1, उसको ये देखो 1/2 mv square, ये हमारा काइनेटिक एनर्जी का होता है। इसको हम लोग क्या मान लेते हैं, इसको हम लोग मान लेते हैं इक्वेशन फर्स्ट, ठीक है। Relation between de Broglie wavelength and kinetic energy equal relation देखते हैं, ठीक है। फिर इसमें हम लोग कर ले लेते हैं, अब हम लोग को पता है, अब हम वेवलेंथ हम लोग क्या देखे थे प्रीवियस में, लैम्डा, लैम्डा इक्वल होता है h upon m v, m v क्या होता है, h upon m v होता है। ये हमारा है क्या है, सेकेंड इक्वेशन, ठीक है। इसको हम लोग सेकेंड इक्वेशन ले लेते हैं। मैं अभी बताई मोमेंटम, यहाँ पे h क्या है, ये डी ब्रॉगली का वेवलेंथ है ना, ये हमारा क्या है, काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला है। यहाँ पे लिख देती हूँ K E equal 1/2 mv square, ये हमारा है काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला है, जिसको इक्वेशन हम फर्स्ट मान लेते हैं। और ये क्या है, हमारा डी ब्रॉगली का इक्वेशन है, ठीक है। ये प्लैंक कांस्टेंट है और ये क्या है, ये हमारा मास है, और ये क्या है, ये हमारा वेवलेंथ है। तो ये हमारा हो गया मी, ये हमारा हो गया सेकेंड इक्वेशन, ठीक है। इसको यहाँ पे लिख देती हूँ मैं, यह लैम्डा इक्वल एच, ये mv, और ये हमारा है सेकेंड इक्वेशन, ठीक है। सेकेंड इक्वेशन हो गया। अब देखो अब क्या करते हैं, फिर यहाँ पे हम दोनों में रिलेशन देखते हैं, ठीक है। क्या देखते हैं हम दोनों में रिलेशन देखते हैं। तो ये देखो क्या होता है, यहाँ पे हम ये एच म्यू, अब देखो फ्रॉम यहाँ फर्स्ट एंड सेकेंड इक्वेशन, ये हमारा फर्स्ट एंड सेकेंड इक्वेशन। तो देखो यहाँ पे MV को हम लोग क्या ले सकते हैं, यहाँ पे MV यहाँ पे आ जाएगा, तो ये हमारा हो जाएगा MV का स्क्वायर, ठीक है, और इक्वल H और म्यू, दोनों में से लेंगे ना, ये देखो ये दोनों में से हम लोग क्या निकाल लेते हैं कॉमन, यहाँ पे लैम्डा MV square, ठीक है, ये हमारा हो गया, और ये हमारा निकाल लिए MV square upon H mu. अब ये म्यू है, ठीक है, ये हमारा म्यू है, तो हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं। तो ये देखो m और v का स्क्वायर इक्वल है h और h upon ये हमारा हो गया लैम्डा, ठीक है, ये हमारा हो गया m mu square, और ये हमारा अब इसमें लैम्डा में ले रहे हैं, ठीक है, तो इसको हम लोग क्या ले सकते हैं, स्क्वायर ले सकते हैं, ठीक है। तो अब देखो इसको हम लोग, अब ये स्क्वायर में है तो इसको सपोज ये भी स्क्वायर में होगा, तो इसको हम अलग अलग लिख सकते हैं, MV square और we square, ठीक है, m square v square upon h square, और ये हमारा हो गया, लैम्डा स्क्वायर। ये इतना समझ में आ गया, ये हमारा हो गया लैम्डा स्क्वायर। अब देखो अब दोनों को हम लोग रिलेट करते हैं from equation first and second, first and second. तो ये हमारा हो जाएगा, क्या हो जाएगा, एम फर्स्ट इक्वेशन हमारा क्या है, यहाँ पे लिख देती हूँ मैं काइनेटिक एनर्जी का ई, और यहाँ पे 1 बाई ये 2 mv square, ठीक है, mv square लिख दी, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये यहाँ पे ये हो जाएगा हमारा लैम्डा, लैम्डा इक्वल यहाँ पे ये हो जाएगा h और यहाँ पे हो जाएगा ये mv। तो ये देखो दोनों क्या हम दोनों में से कॉमन ले लेते हैं, तो ये हमारा हो जाएगा m, ये काइनेटिक एनर्जी को हम लोग के, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, इसको हम लोग के और ई भी लिख सकते हैं, ठीक है, और या फिर ई और के दोनों ले सकते हैं, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये 2 mv इधर आ जाएगा, ठीक है, तो ये हमारा हो जाएगा m और E k equal 1/2 m square और we square, ठीक है, ये हो जाएगा। ये देखो ये हमारा फिर दोनों को रिलेट कर रहे हैं हम लोग, तो फिर यहाँ पे अपन हमारा हो जाएगा ये यहाँ पे हो जाएगा 2 2m और ई और यहाँ पे के स्क्वायर एच स्क्वायर और ये हमारा हो जाएगा लैम्डा स्क्वायर, ठीक है, लैम्डा स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। ये 2m भी इधर हो जाएगा, ठीक है। ये वाला इतना समझ में आ गया। अब देखो अब ये क्या हो गया, लैम्डा स्क्वायर अपॉन ये हो जाएगा एच स्क्वायर और ये इधर आ जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा 2m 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 और ये हमारा हो गया 2m e और k, ठीक है, k हो गया। अब इस तरह ये हमारा हो जाएगा लैम्डा स्क्वायर एच, ये रूट में इधर रूट में आ जाएगा, ये रूट में आ जाएगा, तो ये हमारा हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा, ये देखो ये हो जाएगा 2m e और के स्क्वायर, ठीक है, ये हो जाएगा हमारा। अब देखो ये है हमारा दोनों में रिलेशन, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। क्या किए हम ये दोनों क्या किए, फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन हम दोनों को डी ब्रॉगली और उसको क्या बोलते हैं एक दूसरे के इक्वेशन में अटैच किए हैं, ठीक है, ठीक है। अब देखो ये हमारा हो गया lambda square h upon m e k square, ठीक है। ये हमारा हो गया, ये हमारा हो गया डी ब्रॉगली, उसमें रिलेशन हो गया, ठीक है, ठीक है, ठीक है। आया समझ में, आ गया समझ में? I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा।